हेलो, गुड मॉर्निंग, नमस्कार and very warm welcome to the channel online Shikshan. मैं हूं आपके साथ अंजलि बालियान और आप सभी साथियों का स्वागत करती हूं। So my dear friends, current affair की सीरीज में आज हम एक ऐसा टॉपिक कवर करने जा रहे हैं जिसके बिना हर एक पेपर अधूरा है। जहां भी करंट अफेयर पूछा जाता है यहां से 100% क्वेश्चन बनता है। तो आज का हमारा टॉपिक है इंपॉर्टेंट डेज। जितने भी इंपॉर्टेंट डेज हो गए सभी मंथ के, वो हम ट्रिक से कवर करेंगे, इतनी शानदार कि आपको बहुत इजीली सब याद रहेंगे एग्जाम टाइम पर। तो आज हम जो मंथ्स कवर करने जा रहे हैं वो January, February और मार्च, इन तीनों महीने में जितने भी इंपॉर्टेंट डेज हैं उन सबको कवर करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं अपने आज की क्लास की। अगर आपने सेशन को लाइक नहीं किया है तो सेशन को लाइक कर दीजिए फटाफट। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं January से। फर्स्ट January को मनाया जाता है ग्लोबल फैमिली डे। देखो जो यहाँ पर इस पीडी की इस मैगजीन में छोड़ा हुआ था इन्होंने कोई इंपॉर्टेंट डे, डे वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है ताकि एक भी आपका क्वेश्चन मिस ना हो। तो फर्स्ट January को मनाया जाता है ग्लोबल फैमिली डे, ठीक है। ग्लोबल फैमिली डे यानी परिवार दिवस, अंतरराष्ट्रीय परिवार दिवस। देखो हर एक जन की क्या होती है इच्छा कि वो अपने परिवार के साथ रहे, है ना, अपनी फैमिली के साथ रहे। ये किसकी इच्छा होती है? हर एक जन की, ठीक है। हर एक से बनेगा एक, और हर एक किसकी? जन की, मतलब लोगों की। हर एक जन से मतलब कहते हैं ना जनमानस या जनता, जनता को जन कहते हैं, है ना, ये जनता कह लो। तो हर एक जन की क्या इच्छा होती है कि वो अपनी फैमिली के साथ रहे। तो एक January ग्लोबल फैमिली डे। चार January को मनाया जाता है विश्व ब्रेल लिपि दिवस। तो ब्रेल लिपि भाई कौन पढ़ता है ब्रेल लिपि से? जो नेत्रहीन लोग होते हैं, जिनको कम दिखाई देता है, ठीक है। ये तो सभी जानते हैं कि ब्रेल लिपि इसलिए यूज की जाती है। तो वो कैसे पढ़ते हैं भैया? चश्मा लगा के पढ़ते हैं, ठीक है। और चश्मे वाले को कई बार बोलते हैं ना कि ये तो चार आंख, चार आंखें लगा रखी है, बोलते हैं ना कि चार आंखें लगा रखी है। तो जो जन, जो जन चश्मा लगा के पढ़ता है, जो जन चश्मा लगा करके पढ़ता है, तो उसकी कैसी आंखें होती है? चार आंखें होती है। और वो क्यों लगाते हैं चश्मा? क्योंकि उसको कम दिखाई होता है, कम दिखाई देता है, इसलिए वो ब्रेल से या ब्रेल लिपि का इस्तेमाल करके पढ़ता है, ठीक है। तो जो जन चार आंखें लगाता है वो ब्रेल लिपि से पढ़ता है। तो चार January ब्रेल लिपि दिवस। आगे है नौ January प्रवासी भारतीय दिवस। क्या हो जाएगा? एनआरआई डे या प्रवासी भारतीय दिवस, क्योंकि नौ January उन्नीस सौ पंद्रह को गांधी जी भारत वापस आए थे, इसलिए प्रवासी भारतीय दिवस जो है तब से मनाया जाता है।
तो 9 January, अब इसको कैसे याद करते हैं? देखो जब एनआरआई वापस भारत में आते हैं, है ना, तो उनको किस में बिठा के लाते हैं? नाव में बिठा के लाते हैं। किसमें? नाव में बिठा के लाते हैं। किसको? प्रवासी जन को, ठीक है। प्रवासी जन जब भारत में आते हैं तो कैसे बैठ के आते हैं? नाव में बैठ के आते हैं। तो नाव से बनेगा नौ, है ना, और प्रवासी से प्रवासी भारतीय दिवस और जन से January, याद रहेगा। तो 9 January को प्रवासी भारतीय दिवस। कैसे आते हैं प्रवासी? नाव में बैठ के, तो नाव से नौ। नेक्स्ट है दस January. दस January को मनाया जाता है विश्व हिंदी दिवस और इसके साथ साथ विश्व हास्य दिवस, है ना, लाफ्टर डे या कह लो हास्य दिवस भी इसी दिन मनाया जाता है दस January को ही। इसको कैसे याद रखेंगे? देखो आपने कई बार देखा होगा कि जहां नॉन हिंदी एरिया जो होता है, जैसे मान के चलो फॉरेन में, आप वहां जा करके हिंदी बोलने लगो तो कई बार लोग आप पर क्या करेंगे, हंसेंगे, है ना, हंसेंगे, ये हंसने लगेंगे आप पर कि देखो हिंदी बोल रहा है, इसको इंग्लिश नहीं आती। होता है ना कई बार ऐसा मजाक बनाएंगे। तो लोग क्यों हंस रहे हैं? क्योंकि आपने वहां पे क्या बोली, हिंदी बोली, तो हिंदी और हंसने से कनेक्शन हो गया, है ना। तो अगर आप हंस बोलोगे तो ये कैसा साउंड कर रहा है? अगर आप हंस बोलते हैं तो दस वाली साउंड आ रही है, है ना, हंस दस, तो हंस दस, ठीक है। और January को कैसे रिलेट करोगे? देखो हिंदी हमारी क्या है, हमारी मातृभाषा है, हमारी जान है, है ना, हिंदी हमारी जान है भैया, हम क्यों शर्म करें हिंदी बोलने में, है ना। तो हंस क्यों रहे हो, हिंदी बोलनी चाहिए भाई, हिंदी हमारी जान है। तो हंस से दस और जान से January, January दस January को मनाया जाता है विश्व हिंदी दिवस और विश्व हास्य दिवस, याद हो गया। नेक्स्ट है ग्यारह January. ग्यारह January को मनाया जाता है मानव तस्करी दिवस। क्या मनाया जाता है? मानव तस्करी दिवस। कैसे याद रखेंगे? क्योंकि कई बार आपने देखा होगा जैसे कोई भी मूवी होती है उसमें विलन का रोल जो करता है वो कैसे धमकी देते हैं, है ना, कि एक एक को देख लूंगा, ऐसे बोलते हैं ना कि एक एक को देख लूंगा। तो एक एक यहाँ पर हमारी जो मूवी चल रही है इसमें विलन कह रहा है कि एक एक मानव की तस्करी कर लूंगा अगर मेरे सामने मुंह खोला, है ना, एक एक मानव की तस्करी कर लूंगा, तो एक एक से एक एक जन की तस्करी कर लूंगा, आप ऐसे बोलो ताकि January भी रिलेट हो। तो एक एक जन की तस्करी कर लूंगा अगर मेरे सामने मुंह खोला, याद रहेगा। तो एक एक जन से ग्यारह January को मानव तस्करी दिवस, ठीक है। अगला है बारह January. बारह January को मनाया जाता है राष्ट्रीय युवा दिवस। बहुत इंपॉर्टेंट है भैया, देखो ये वाला भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी, ये भी सारे ही इंपॉर्टेंट डेज ही मैं आपके कवर करा रही हूँ। तो राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है बारह January को। अब इसको कैसे याद रखेंगे? देखो जिस देश में सबसे ज्यादा युवा होते हैं, है ना, जहां की जनसंख्या सबसे ज्यादा युवा होती है, जैसे कि हमारे भारत की, तो वो देश सबसे बड़ा माना जाता है ना, उसको सबसे बड़ा या बड़ा मानते हैं जिस देश के युवा जो है सबसे ज्यादा होते हैं। और क्यों? क्योंकि युवा देश की क्या होते हैं भैया, जान होते हैं। युवा देश की क्या होते हैं, जान होते हैं, है ना, इसीलिए उस देश को बड़ा माना जाता है। बड़ा से बारह, है ना, बड़ा से बारह और जान से January, बारह January को मनाया जाता है राष्ट्रीय युवा दिवस, क्योंकि भैया वही राष्ट्र, जिस राष्ट्र में सबसे ज्यादा युवा होंगे वही देश क्या होगा, बड़ा होगा। क्यों? क्योंकि युवा जो है वो देश की जान होते हैं। तो 12 January राष्ट्रीय युवा दिवस। आगे चलते हैं, नेक्स्ट है हमारा 15 January. 15 January को मनाया जाता है थल सेना दिवस या फिर कह लो भारतीय सेना दिवस। कैसे याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है भैया बहुत। देखो आप सभी जानते हैं कि भारतीय सेना दिवस या थल सेना में कौन काम करते हैं भैया, हमारे देश के क्या जवान काम करते हैं। कौन काम करते हैं? जवान काम करते हैं ना, हमारे देश के जवान होते हैं जो कि भारतीय सेना में काम करते हैं। तो देश के जवान क्या करते हैं कि जब अगर कोई सामने से दुश्मन आता है तो उसके साथ फाइट करते हैं, है ना, फाइट करते हैं। सॉरी, तो हमारे देश के जवान क्या करते हैं देश को बचाने के लिए कि भाई जरूरत पड़ने पर फाइट भी करते हैं, फाइटिंग भी करते हैं, है ना। तो जवान से यहाँ पर आप देख के ही समझ में आ जाएगा कि January की बात हो रही है, जवान January, है ना, January की बात हो रही है। और फाइट से 15 वाली साउंड आपको आएगी, फाइटिंग या 15, है ना, एक जैसा देखने को आपको लगेगा। तो 15 January यानी पंद्रह January को मनाया जाता है हाँ, आर्मी डे या कह लो जवान दिवस या कह लो भारतीय सेना दिवस। अगला आ जाता है 23 January. 23 January को मनाया जाता है पराक्रम दिवस। बहुत इंपॉर्टेंट है पराक्रम दिवस, जो कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस की याद में मनाया जाता है। इसको हम ऐसे याद रख सकते हैं, देखो हमारे देश में जो है आज के समय में दो तीन जन तो ऐसे होने चाहिए, दो तीन जन, है ना, दो तीन जन ऐसे होने चाहिए जो नेताजी सुभाष चंद्र बोस वाले कर्म करे, है ना, जैसे वो काम करते थे, उन्होंने हमारे देश के लिए कर्म करे, तो दो तीन जन हमारे देश में ऐसे होने चाहिए जो उनकी तरह कर्म करे, है ना, कर्म करे। तो कर्म से पराक्रम दिवस, है ना, और दो तीन जन से मतलब तेईस January, दो तीन से आपको याद आ जाएगा तेईस January, तो तेईस January को मनाया जाता है पराक्रम दिवस, याद आ जाएगा, बहुत अच्छा। आगे बढ़ते हैं, चौबीस January की बात करते हैं। चौबीस January को मनाया जाता है राष्ट्रीय बालिका दिवस। क्या मनाया जाता है? राष्ट्रीय बालिका दिवस। इसको हम ऐसे याद रखेंगे, देखो बालिका, बालिका मतलब लड़कियां, है ना, बालिका के पास, बालिका क्या पहनती है? कानों में बाली पहनती है भैया, छोटी छोटी है ना, बाली इयररिंग्स पहनती है। और क्या उनके एक तरह के इयररिंग्स आते हैं? नहीं ना, ढेरों इयररिंग्स आते हैं, यानी उनके पास बहुत सारी चॉइस होती है, बहुत सारी चॉइसेस होती है, है ना, कि कोई कलर अलग ले लो भैया, मेटल में ले लो, गोल्ड के ले लो, है ना, हीरे की ले लो, जवाहरात की ले लो, तो बहुत सारी चॉइस होती है किसके पास? बालिका के पास, बालिका जन के पास, ठीक है, पूरा वो लिखो, बालिका जन के पास क्या होती है? बहुत सारी चॉइसेस होती है कि वो जैसी चाहे वैसी जो है अपनी बालियां पहन सकती है। तो चॉइस से बनेगा चौबीस, ठीक है, और बालिका जन यानी January, तो 24 January को राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट आ जाता है आपका 25 January, बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी। 25 January को मनाया जाता है मतदाता दिवस, राष्ट्रीय मतदाता दिवस। और 25 January को ही राष्ट्रीय पर्यटन दिवस ये भी मनाया जाता है। तो दोनों 25 January को है, मतदाता और पर्यटन दिवस। कैसे याद रखें? देखो पर्यटक के रूप में कौन आता है घूमने, जन आते हैं या फिर जानवर आते हैं? भैया जन आते हैं, लोग आते हैं, है ना। पर्यटक बनकर के कौन आते हैं? जन आते हैं बहुत सारे। तो जब बहुत सारे जने, है ना, जने कह लो, बहुत सारे जने पर्यटक करने आते हैं, पर्यटन करने आते हैं और वहां पर उनको मतदान करना पड़ जाए कि भैया बताओ आप यहाँ घूमने आए हो तो अब जो है मतदान में भी हिस्सा ले लो, यहाँ पर्यटन करने आए हो, तो वे मतदान कैसे करेंगे? वो अपना मतदान करेंगे पर्ची डालकर, है ना, पर्ची, पर्ची पे लिखेंगे कि भैया किसको वोट देनी है, किसको जिताना है और मतदान कर देंगे। कौन? पर्यटक जन, है ना, पर्यटक जन घूमने आए और वहीं पर मतदान करा, किससे? पर्ची से, है ना। तो पर्ची से बनेगा यहाँ पर 25 January, ठीक है, 25 जन से January, 25 January को क्या है, पर्यटक मतदान करते हैं, ठीक है, 25 January को यानी पर्ची से, 25 January को पर्ची से पर्यटक मतदान करते हैं। तो दोनों ही आपको एक साथ रिलेट हो जाएंगे। अगला है 26 January गणतंत्र दिवस। सभी को पता है 26 January को हम अपना गणतंत्र दिवस मनाते हैं, इसमें कोई ट्रिक की आवश्यकता नहीं है। लास्ट है January का 30 January शहीद दिवस और विश्व कुष्ठ दिवस, ये दोनों ही मनाए जाते हैं 30 January को। अच्छा, इसको याद कैसे रखें? देखो जब आ, जब कोई शहीद होता है ना, है ना, आपको पता चला कि भैया बॉर्डर पर 30 जन शहीद हो गए, है ना, 30 जन क्या हो गए, शहीद हो गए, आपको पता चला, तो उससे आपको क्या होगा, बहुत कष्ट होगा, है ना। ये बात सुन के मजा तो नहीं आएगा, इससे क्या होगा, आपको बहुत कष्ट होगा, है ना। 30 जन शहीद हो गए, ये बात सुन के आपको क्या होगा, कष्ट होगा। तो 30 जन से 30 January और शहीद हो गए तो शहीद दिवस, और कष्ट से कुष्ठ रोग दिवस या विश्व कुष्ठ दिवस, दोनों याद हो गए बहुत अच्छे से, वेल डन। अब हम आगे बढ़ते हैं, February के सारे के सारे इंपॉर्टेंट डेज याद करेंगे, इसमें कम ही है, है ना। और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है और ट्रिक अच्छी लग रही है तो प्लीज एक बार जल्दी से जाके लाइक कर दो, एक सेकंड लगेगी आपको। देखते हैं February, 4 February को मनाया जाता है, देखो विश्व कैंसर दिवस। क्या मनाया जाता है? विश्व कैंसर दिवस। लेकिन इससे पहले यहाँ पर इन्होंने मिस किया हुआ है एक इंपॉर्टेंट डे, उसको भी हम ऐड कर लेते हैं। 2 February को मनाया जाता है आर्द्र भूमि दिवस। कौन सा? विश्व आर्द्र भूमि दिवस, वेटलैंड डे, है ना, आर्द्र भूमि, विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाया जाता है कब? 2 February को, ठीक है। अब देखो कैसे याद रखेंगे, जब दो दिन तक फर फर हवा चलेगी तो भूमि क्या हो जाती है, आर्द्र हो जाती है, नम हो जाती है, है ना। जब दो दिन तक फर फर हवा चलेगी तो क्या हो जाएगी, भूमि वहां से आर्द्र हो जाएगी, नम हो जाएगी। हालांकि होता तो उल्टा है, सूख जाती है, लेकिन आप इसको ऐसे ही याद रखो कि जब दो दिन तक ना फर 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 हवा चलेगी तो भूमि कैसी हो जाती है, बहुत आर्द्र हो जाती है, गीली गीली हो जाती है, आर्द्र हो जाती है, है ना। तो दो दिन, दो से दो और फरफर से February, दो February को मनाया जाता है विश्व आर्द्र भूमि दिवस। ये इंपॉर्टेंट है, मिस नहीं करना। आगे देखते हैं, चार February को मनाया जाता है वर्ल्ड कैंसर डे, विश्व कैंसर दिवस, ठीक है। अब देखो, अगर किसी को कैंसर हो जाए तो उसको क्या करते हैं, कैंसर को काट करके बाहर निकलते निकालते हैं ना, काट करके बाहर निकालते हैं कैंसर को। तो जब काट के बाहर निकालते हैं कैंसर को तो कैसी आवाज आती है, जब किसी चीज को काटते हैं चर फर की आवाज आते हैं, है ना, चर फर की आवाज आती है। जब कैंसर को काट के बाहर निकालते हैं तो कैसी आवाज आती है, चर फर की आवाज आती है। तो चर से चार और फर से February, चार February को विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है। याद हो गया है ना, थोड़ी फनी जरूर है लेकिन याद हो जाएगा आपको, ये मेरा दावा है। नेक्स्ट है आपका ग्यारह February. ग्यारह February को मनाया जाता है समर्पण दिवस, ठीक है, समर्पण दिवस। देखो, जब आप किसी को कोई चीज समर्पित करते हो, है ना, तो ज्यादातर क्या करना चाहिए कि जो आपकी फेवरेट चीज है, है ना, जो आपकी सबसे फेवरेट चीज है उसका समर्पण करना चाहिए, ठीक है। किसका, जो आपकी फेवरेट चीज है उसको समर्पण करना चाहिए, यानी उसको दान में दे देना चाहिए, ऐसे आप इसको समझ लो, है ना, यानी दे देना चाहिए, समर्पण कर देना चाहिए। जो आपकी एक एक जितनी भी आपकी फेवरेट चीज है, है ना, एक एक जो भी फेवरेट चीज है उसका समर्पण कर दो, है ना, बोलते हैं ना आत्मसमर्पण कर दो। तो आपको क्या करना है, आपकी एक एक जो भी फेवरेट चीज है उन सब का समर्पण करना है, ठीक है। तो एक एक से ग्यारह और फेवरेट से यहाँ पे फेव से बनेगा फैब यानी February, ठीक है। तो और समर्पण दिवस, तो एक एक फेवरेट चीज का क्या करना है, समर्पण करना है उसका। तो ग्यारह February को मनाया जाता है समर्पण दिवस। चौदह February को मनाया जाता है वैलेंटाइंस डे, इसको याद रखने की जरूरत नहीं है, ना ही कोई पूछता है। आगे पंद्रह January की बात करते हैं। पंद्रह January को ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है, बिहार सरकार का आपसे क्यों पूछेगी, आपसे नेशनल पूछेगी जो हमने ऊपर याद करा, तो इसको याद करके कंफ्यूजन में मत रहना, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर इन्होंने एक इंपॉर्टेंट छोड़ दिया, जबकि उसकी जगह ये फालतू के लिखे हुए हैं, है ना। इसमें आप एक ऐड करो बड़ा इंपॉर्टेंट, रेडियो दिवस, ठीक है जी। तो तेरह यहाँ पर हम करेंगे तेरह February, ठीक है। तेरह February को मनाया जाता है विश्व रेडियो दिवस, ठीक है। क्या मनाया जाता है, विश्व रेडियो दिवस। कैसे याद रखेंगे विश्व रेडियो दिवस को?
देखो, अगर आपने, आप किसी फ्रेंड के घर गए, उसके घर में बजा हुआ था रेडियो, है ना, आपको बड़ा मजा आया सुन के, बड़ा सुंदर रेडियो लगा भैया, नए मॉडल का था, तो आपने उसको बोला कि भाई तेरा जो रेडियो है ना, तेरा रेडियो है ना, तेरा रेडियो बहुत फैबुलस है, है ना, तेरा रेडियो तो बहुत फैब है, फैबुलस है। तो तेरा रेडियो क्या है, बहुत फैबुलस है। तो तेरा से बनेगा यहाँ पर तेरा और फैब से बनेगा February, ठीक है, February और रेडियो से रेडियो दिवस। तो तेरा रेडियो कैसा है, बहुत फैब है भैया, फैब, फैबुलस है ना, फैबुलस। तो तेरा रेडियो फैबुलस है, तेरह February रेडियो दिवस। आगे आ जाता है इक्कीस February. इक्कीस February याद रखो, ये अच्छा है, विश्व मातृभाषा दिवस, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। इक्कीस February को मनाया जाता है विश्व मातृभाषा दिवस, ठीक है। अब इसको थोड़ा फनी है, ठीक है, इक्कीस को याद रखो, एक किस, एक किस, ठीक है, एक किस इक्कीस याद रहेगा, एक किस इक्कीस से इक्कीस याद रहेगा। तो एक किस को मातृभाषा में, आपकी मातृभाषा में क्या कहते हैं बताओ, एक किस को आपकी मातृभाषा में क्या कहते हैं भैया, हर जगह की अलग-अलग भाषा है, है ना, तो आपकी भाषा में एक किस को क्या कहते हैं आपकी मातृभाषा में, तो बता दो भैया, एक किस से इक्कीस फैब और मातृभाषा से मातृभाषा दिवस। आगे चलते हैं, लास्ट है मार्च, January का, वो सॉरी February का 28 फैब को मनाया जाता है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस। क्या मनाया जाता है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस। देखो, जब आप दोनों हाथों से क्या करते हैं, जब दोनों हाथ से आप क्या करते हो, दोनों हाथ से साइंस की लेबोरेटरी में काम करते हो। देखो, अगर आप एक हाथ से काम कर रहे हैं तब अच्छा होगा, या दो हाथ से विज्ञान की लैब में आप काम कर रहे हो तब अच्छा होगा? भैया दोनों हाथ से करेंगे ना तब होगा ना। तो दो हाथ से क्या होता है, विज्ञान का फैबुलस काम होता है ना, विज्ञान की लेबोरेटरी में फैबुलस काम होता है अगर दोनों हाथों से करेंगे, है ना, दो हाथ से करेंगे तो दो हाथ, दो हाथ मतलब दो आठ, है ना, हाथ आठ, तो दो आठ यानी अट्ठाईस। और कैसा काम होगा, फैब काम होगा, फैबुलस काम होगा, दोनों हाथों से, दोनों हाथों से फैबुलस काम होगा विज्ञान का, ठीक है। विज्ञान में आपको दोनों हाथों का प्रयोग करना चाहिए। तो याद हुआ बड़े अच्छे से। चलो अब तीसरा कवर करते हैं मार्च। मार्च को कवर करने के लिए सबसे पहला डे है तीन मार्च। तीन मार्च को मनाया जाता है विश्व वन्य जीव दिवस। क्या मनाया जाता है? विश्व वन्य जीव दिवस मनाया जाता है, ठीक है। तो कैसे याद रखेंगे, देखो मार्च को यहाँ पर हम कनेक्ट करेंगे मरने से, है ना, मर, मर से मार्च, ठीक है। तो तीन वन्य जीव मर गए, तीन वन्य जीव मर गए, तीन वन्य जीव मर गए, ऐसे याद रखो, एक बार बोल लो मेरे साथ, तीन वन्य जीव मर गए, तो तीन और मर से मार्च, ठीक है, तीन मार्च को वन्य जीव दिवस, आसानी से याद होगा, है ना, मुझे भी ऐसे ही हुआ था। तो तीन वन्य जीव मर गए, तीन मार्च को वन्य जीव दिवस, विश्व वन्य जीव दिवस, याद रहेगा बड़ी आसानी से। अगला है आपका आठ मार्च, आठ मार्च को मनाया जाता है अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस। इसको आप ऐसे याद रखो, इंटरनेशनल वुमेन डे। आठ मार्च को क्या है? इंटरनेशनल वुमेन डे यानी अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस, ठीक है। इंटरनेशनल जो वुमेन होती है, इंटरनेशनल जो वुमेन होती है ना, अगर वो लेट हो जाए, अगर वो थोड़ी सी भी लेट हो जाए ना तो वो मर जाती है, है ना। वो क्या हो जाती है? मर जाती है। अगर वो थोड़ी सी भी लेट हो जाए तो मर जाती है, डर के मारे कि भैया आज तो जो है बाहर निकाल देंगे ऑफिस से जो हमारे बॉस हैं। तो इंटरनेशनल वुमेन क्या करती है? लेट होते ही, लेट मतलब एट, लेट होते ही मर जाती है, है ना, कि जान निकल जाती है, हाय रब्बा आज क्या होगा। तो मर से मार्च, ये तो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि मार्च के ज्यादातर डेज हम मरने से रिलेट करेंगे, ठीक है। तो आठ मार्च को international women day, international women late होते ही मरने का सोचने लगती है, जबकि ऐसा नहीं करना चाहिए। आगे है पंद्रह मार्च। पंद्रह मार्च को मनाया जाता है विश्व उपभोक्ता दिवस, ठीक है, उपभोक्ता दिवस। देखो अगर आप ज्यादा क्वांटिटी में पान का इस्तेमाल करोगे, ठीक है, पान को उपभोग करोगे, उपभोग करना मतलब कंज्यूम करना, है ना, कंज्यूमर डे यानी कंज्यूम करना। तो पान को अगर आप ज्यादा मात्रा में उपभोग करोगे तो क्या हो जाओगे भैया? भैया मर सकते हैं, है ना। पान को ज्यादा मात्रा में उपभोग करोगे तो क्या हो जाएगा? मर सकते हैं। तो पान से पंद्रह और मरने से यहाँ पर मार्च, तो पंद्रह मार्च को मनाया जाएगा विश्व उपभोक्ता दिवस। याद आ जाएगा आपको, पंद्रह मार्च विश्व उपभोक्ता दिवस। अगला है सत्रह मार्च। सत्रह मार्च को मनाया जाता है प्रेरणा दिवस। क्या मनाया जाता है भैया? प्रेरणा दिवस। देखो ये बात तो आप सभी जानते हैं कि सत्रह पर होता है खतरा, है ना, सत्रह पर क्या होता है? खतरा। तो ये तो आपको रिलेट रहेगा सत्रह से खतरा, है ना। अगर कहीं खतरा हो मरने का, अगर कहीं खतरा हो मरने का, ऐसी जगह जा रहे हो तो उसे वहां जाने से पहले हमें बड़ों से क्या लेनी चाहिए? प्रेरणा ले लेनी चाहिए कि भाई हमें क्या-क्या काम करना है, कैसे बचना है, है ना। बड़ों से प्रेरणा ले लेनी चाहिए। अगर खतरे वाला कोई काम कर रहे हैं जहां पर मर सकते हैं तो वहां पर प्रेरणा ले लो बड़ों से, तभी बचोगे, ठीक है। तो सत्रह पे खतरा, तो सत्रह खतरा, तो सत्रह से खतरा और मर से मार्च, ठीक है। सत्रह मार्च को क्या लेनी है आपको? प्रेरणा लेनी है, क्योंकि खतरा हो सकता है जान का। आगे है बाईस मार्च। बाईस मार्च को मनाया जाता है विश्व जल दिवस। बहुत इंपॉर्टेंट है भैया विश्व जल दिवस, है ना। इसी दिन को बिहार दिवस भी मनाते हैं, ये भी साथ के साथ देख लो। लेकिन इससे पहले एक इंपॉर्टेंट डे इन्होंने छोड़ दिया है, है ना, जो कि आपके एग्जाम में ऑलरेडी कई बार पूछा जा चुका है, वो है इक्कीस मार्च। इक्कीस मार्च को मनाया जाता है विश्व वानिकी दिवस। क्या मनाया जाता है भैया? विश्व वानिकी दिवस, ठीक है, विश्व वानिकी दिवस मनाया जाता है कब? इक्कीस मार्च को। तो हम इसको कैसे याद रखेंगे? देखो मरने से पहले हमें मरने से पहले हमें दो एक पेड़ जरूर लगाने चाहिए, है ना। दो एक पेड़, दो एक पेड़ मरने से पहले लगाने चाहिए, ठीक है। दो एक पेड़ मरने से पहले आपको लगा लेने चाहिए। तो दो एक पेड़ मरने से पहले, तो दो एक से बनेगा इक्कीस, और मार्च है ना, इक्कीस मार्च को क्या लगाने आपको पेड़ लगाने हैं। दो एक पेड़ मरने से पहले जरूर लगाने हैं। तो मर, पेड़ से यहाँ पर वन, वन डिनोट करेगा, तो विश्व वानिकी दिवस। आगे आ जाता है बाईस मार्च विश्व जल दिवस। देखो आप सभी जानते हैं कि जैसे दो बूंद पोलियो की, दो बूंद जिंदगी की, है ना, ऐसे ही दो बूंद जल की भी बहुत, जल ही जीवन है, आप सभी जानते हैं। तो दो दो बूंद भी हमें बचानी है, है ना। दो दो बूंद, अगर कोई इंसान मर रहा है बिना पानी के, तो उसको दो दो बूंद भी अगर मिल जाए ना, दो बूंद भी जीवन की, दो बूंद जिंदगी की, तो भी वो बच जाएगा। और वे दो बूंद किसकी होगी भैया? जल की। जल के प्यास से मर रहा है, क्योंकि प्यास से अगर कोई मर रहा है तो जल की दो बूंद भी उसे काफी होगी बचाने के लिए। तो बाईस मार्च, ठीक है, दो दो से यहाँ पे बाईस हो जाएगा, मरने से मार्च। अगला है चौबीस, चौबीस मार्च को मनाया जाता है विश्व टीबी दिवस, या फिर कह लो तपेदिक दिवस, या कह लो विश्व क्षय रोग दिवस, या कह लो वर्ल्ड टीबी डे, ठीक है। तो ये तो आपको पता होगा टीबी कोई तपेदिक क्षय रोग कहते हैं। तो देखो यहाँ पर हमें कैसे याद रखना है, टीबी को रिलेट करो टीवी से। अब भैया टीवी में क्या देखते हो आप? टीवी में आप देखते हो मैच, एक मैच देखते हो या फिर दो चार मैच देखते हो? भैया दो चार मैच देखते हैं हम तो पूरे दिन में, है ना। तो टीवी में आप क्या देखते हो? दो चार मैच देखते हो, है ना। दो चार मैच देखने हैं आपको टीवी में। आज जाकर के आपका होमवर्क यही है कि आप टीवी में जाकर के क्या देखोगे? दो चार मैच देखोगे, ठीक है। तो टीवी से बनेगा टीबी, तो टीबी डे मनाया कब जाता है? दो चार से चौबीस, और मैच से यहाँ पे बनेगा मार्च, ठीक है, मार्च। तो चौबीस मार्च को वर्ल्ड टीबी डे याद रहेगा बहुत बढ़िया तरीके से। अब आपको क्या करना है कि एग्जाम से पहले पहले दिन या एग्जाम से एक बार पहले इनको रिवाइज कर लेना है, ठीक है। कल मैं आपको आगे के तीन मंथ्स कवर कराऊंगी, तो ऐसे तीन तीन का ग्रुप बना के हम इन सारों को याद कर लेंगे। एक दिन में मैं चाहती तो सारे आपको करा देती, लेकिन वो फिर माइंड से आपका स्लिप होने लगता, तो आप इतने ही आज जो है याद रखो, कल मैं आपको आगे के तीन कराऊंगी, ठीक है। सो अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी है, पसंद आई है, तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करिए और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।